हलाल ही कॉंसेप्ट जी आनली गेली एकनोमीची जी कॉंसेप्ट भारता मदे 210 सली इस्लामिक बैंक चालो जाली होती ततकाल इन अर्बिया चे गवर्नर होते रगुराम राजान हेचे विरुंद सुब्रमन्यम स्वामे नी आची का दाखल केली कि सेकुलर देशा मदे धार्म अधारिक उटली बैंक चालना नहीं आणि मनोन बैंक फसलियान अंतर तैनी है कंजुमर अधारित नमीन एकोनोमी बनावले लिया है ते वह अशा प्रकर चे जया एकोनोमी बनावनाचा प्रहतने केला जातो आज जगभरा मदे हलाल एकोनोमी फक्त दाहा वर्षा 2.1 ट्रि साच्छे आतंग वादेंचा केसे चालावने साथी खर्चे केली जाता है आपनी खाद्य संस्कुरूती फूड कल्चर या सगलाशी संबंधित परन्तु धर्म, राजकारण आणि तितकेत संवेधनशील विशे जोडलेले असलेले एका मुद्ध्या वर आपना चर्चा करना रहोत रमेश शिंदे यांचा सोबत जे हिंदु जानजा गुरूती समिती से राष्टिय प्रवक्तेत आणि त्याननी हलाल जिहाद या विशे आवर काई संशोदन केले त्यानसा काई मंडने आणि त्याननी केलेले संशोदना त तुन ते काई निशकर्षा ही आपले समोर मांडू इच्छी तात रमेश शिंदे तुम्सो मनपपूर वग स्वागत रमेश जी सद्या तुम्ही जो विशे मानता है तो हलाल जिहाद असा है आणि आ विशे तुम्ही आपूर भी सरकार शी अनेक दा संपर का साधलेलेले उ सद्या निवणनु का सुरुएत कालपर वा आपन लैंड जिहाद हा शब्दा ही आईकला है आणि आता हलाल जिहाद एका सर्वसामान्य व्यक्ती चा दुरुष्टी नी कि वा सर्वसाधरन पने जी आपलेगडे धर्म निरपेक्षा कि वा जी हिंदुत वाची ही जी कलपन सर्वसाधरन हिंदु व्यक्ती चा मत असस्ता कि प्रत्यक ठिकानी धर्म का जोडला जातु है कि वा या तुने भावनांचा राजकरन करनाचे प्रयत्न सुरुएत का सम्वेधन शील मुद्यान ना चुचकारून त्यातून काई मतांचा चांसोलिडेशन करनाचे प्रयत् अधिकार रहे कि तानी कुठला पध्धती चा माउंस खावा ते माउंस कुठला पध्धती ने तानी बनवाव और यहला आमी कदीच विरोध के लेला नहीं है त्यामोले हलाल यहां कॉंसेप्ट लाम चा विरोध नहीं है तैचा माध्यमातून जिहाद चालोए का हा भारता ची अर्थवेवस्ता है ती आपन माक्चा काही वर्षान मदे आपन बक्तोई की ती मोठा प्रमानात विकसित हुद चालेली है जगादाज आपन जवल पास तिस्रय क्रमांका वर्ति योन पोसलेलो आहोत अनी ही अर्थवेवस्ता वाढ़िच लागलेली अस्ताना भारता मदे एक समांतर अर्थवेवस्ता निर्मान करने चाले प्रयत में केला जाता सेल तर तर त्याला निशित पने जिहाद असाज भाग मनावलागल अनि मनुन यहाद रुष्टिकुनात तुन धर्मन इर्पेक्ष भारता मदे जर भारत सरकार्च अनी फडिया जला विग्ल्प καιि चले मिल्याम संकरे लाजने अच्छोवारा केक सके लिए जतासीन हां हुआपति दुमी यह सगयांकीप ज़िए अनि हैं पन तुम्ही नौन्वेज वेजिटेरियन याचा ही सर्टिफिकेशन आए एफसेसाय सर्टिफिकेशन आए मां स्पेसिविकली हलाल वरत आक्षेप का आसा जो प्रश्ण उपस्कित केला जतो त्या पदल गए के यह तुन मुद्धास प्रश्ट होई आज मी च्छोटा सा उधारन देतो कि आज तुम्हाला जर ड्राइविंग शिकाइच असेल तर तुम्हाला चांगले आत्ता धुनिक ड्राइविंग स्कूल साहे तुम्हाला कंपने सुद्कारी सार्ख्या कंपनी चा सुधा ड्राइविंग लाइसेंश देना है कि और भारतर शरकार चाल अधिकार क्यारyorsun oke ज हो ड्राइविंग लाइसेंस देने भारत सरकार ची तो है अब एलाईसेंश देना भारत्सरकार चाल कारा स्थास और फुद लाईसेंस देना भारत शरकार चेंश 1810 ध्रमातन थेस वाiva त्यान अंतर तेचा वर्ति एक हिर्वया रंगाचा डॉट डेता तानी एक लाल रंगाचा डॉट डॉट डेता कि जातून स्पष्टव हवा कि यहाद रुष्टिकोना तून कि हे सर्टिफिकेशन काया है अधा माझा प्रश्णा आहे कि अता जरसमी तुम्हाला उधार नार भारत सरकार ने शर्टिफाइके लेकि रेक्ष्टिन शाकाहरी आहे तुर मुसलीम समाघा चाह थुर्वाह संत्र हातूना चाहोक्स इंगर्डेंस थें आमहें अंतल्य द्रुष्टि नियुकुद्रक्ण क्या शुदा मेद्वेश नो अचे साया ज्यक्त शापशिद हुदावी को यह ब के लिए अचे साहे ती तपास नी धार्मिक आधारवर्ती निश्चुलकन आही त्या सथी एका प्रोडक्स सथी एका वर्षा सथी साथ हजार रूपए ती चार्ज करना हाँ अब भारत सरकार्चा सर्टिफिकेट पिक्षा मदर्शातला हलाल सर्टिफिकेट सूपिरियर है असा कसा मनता है मी अनि तेचा बाजूला हलाल चा सिंबल आहे तर FSSI ने इहला इथे इंग्रिडेंट्स लेले ले आहे तेचा मधे कि यहात कुंता कुंता गोष्टिन चा समावेश्य किती परसेंटेज आहे मग जर हेचा मधे डुक्राचा माउस किवा दारू ही नाही आनि तेचा मुले ते अधिकृत संस्थे ने अत्या दुनिक लैबोराटरी मदे संपूर्न तपसनी कुरून तला सर्टिफिकेट बिल तर मुस्लिम समाजाचा हां अगर का है कि आमच्या मधर्शा तुन तला जो परंतर सर्टिफिकेट मिलनार नहीं तो परंतर आमीते घेनार नहीं ही कुठुन जर तुम्हाला धार्मिक द्रुष्टी ने मानाई चे असे तर हे सर्टिफिकेटेशन ची व्यवस्ता दो नजार तेरा नंतर चालू जली मह दो नजार तेरा चा पुर्वी हलाल चाय नेमका होता मग आचनक पने ही व्यवस्ता तुम्ही चालू करता है आनि या गोष्टी हाचला सवबत मलाउ आपलाला संगाई चे कि पाकिस्थाने मधे एक बात्मी प्रसिद्झ जाली और फिर्शिद्ध में या बात्मी चा संदर्भात जागतिक स्तरा वरती चाल कि तुम्हाला जगावर्ती रज्य करता चाल तर तुम्ही हलाल एकोणोमी ला पाठिम्भाद यह जी बात में आहे ही सब्टेम्बर 2013 लाही हलाल कॉन्फरेंस मलेशिया माद जाल यानी त्यान अंतर है जगभरा चालू जला तो परंत हलाल चाही एकोनोमी ची कॉंसेट कान अवती जरहे तुम्चा धार्मिक गोष्ट आहे याचा अर्थ तुम्हे निश्यत पने कहीतरी य करताने आज दुरदेवा मनुशक्तो आज जगभरा मधे हलाल एकोनोमी फक्त दाहा वर्षा 2.1 ट्रिलियंड डॉलर ची कोनोमी जाले लिया ही तेवा यह उड़ी प्रचंड मोठी एकोनोमी दाहा वर्षा जर जनरेट के लिजात असेल तर ही कशा माध्यमातून के लिजा अज चौकशानी तपास वहला हुआ अता मुख्य मुद्दास है कि सर्वसामान ने प्रेक्षकान ना कि वा लोकान नाई अजुन परेंत हलाल मन्जे काई ही कल्पना माईची ने चरह तुम्ही त्यावर प्रकास टाकलका कि नेमका हलाल ची संकल्पना इसलाम मधे काय और त अर्बस्ताना में ते ची रचना धली आणि तया मदे चांगल कुंत माउस खाल पाहिजे कुछला पद्धतीने ते मिलोल पाहिजे है यहां चे काई नियम तया मने बनाव लेगेले त्यात हलाल अनि हराम अशा दोन कॉनसेप्ट तनी मांडल्या हलाल मंजे यह खाने योग बंजे निशिद्धा है तुमीं खौँ शकत नहीं अशा कही गोश्टी कर आचर ना तानुशकत नहीं आद आटे रहा तरहा जो आहे हैं जामादे हलाल सा मूल जो कॉंसेप्ट आहे तैनी माउस कशा पद्धतिने तुम्ही बनावला पाईजे एक नियम आहे जासा उधारना अर्थ कसाई जो आहे तो इसलाम चा पालन करना रासला पाईजे दूसरा है कि तैने पशुची हत्या करने पूर भी तै अपेजैया जो पुटला हिंदू हाटिक जो समाजे को है तर अशा कुनी सालनार में सीक कि वा हिंदू धर्मतला खाटिक समाजा चालनार नाहे जो पुद्धा है कि in आऊ अचो घुआ जो बहागा है कि यह ठीकानी महत्त आनी समौरून गड़ा जो आहे तो चाकुचा एका संपुर्न रक्त वाहूं दिल पाइजे कारन रक्त हराम मानलेला है रक्त खायला परवांगी नहीं है अनि त्यातून हलाल ची कॉंसेप्ट में हलाल माउस यह उड़ाज मुड़ जो ग्रंथ है तेचा मादे नोंदा है चातुन परन्तु 2013 सप्टेंबर ला मलेशिया मादेजी कॉंफरेंस यहां कॉंफरेंस में तैन्नी हाच मुद्दा घितला कि अपलेला अता जग भरा मदे हलाल एकोनोमी एस्टाबलिश कराई चैने तीजर आनाई ची असेल तर त्या साथी तुम्हाला काई केला पाईजे कि प्रतिक मुसल्मानाने प्रतिक गोष्ट यह हलालाल आ देस्ट देलां चालू करते हैं यहतुन भारता मते जम्य तुले माहीं देला घिंदा है महा रष्टर आहे हलाल काईसल ऐंडिया एख थे इस अंस्तानी है सर्टिक देला चालू केला त्या सटी भरपूर तया से शुलक ही घ्याला सुरवाज जली जगतल्या सत्तावन्न मु आणने इका दिऊसा मदे नियाम किला कि भारत सर्ख्या धर्म निर्पक्ष देशान मधुञ जे उत्पादना आमचे देशा देतील ती हलाल स्रेटिफाइड अस्तिल तर अमचे देशा मदे योव शकताद तैमने भारता देल्या सगले व्यापरी जे मुस्लिम देशान मदे अर्थ व्यवस्था अपले कड़े वड़ाउना चा भाग जाला है तो साधारन पने अशा प्रकर चाहे कि तैशा मदे अशा पद्धती चे लोगो जी आहे तैशा मदे प्रिंट केले जाता अनि यहाचा बरोबर जर आपन बगितल तर वेगवेगला है चामाद यहात मी दा तो तो कि ऑड़ानिक पदार्थ और गानिक इंडिया चे वा तूल्सी चा अर्क अधा तूल्सी चा अर्क माने माउस कसा अशा शाटेल उटला हिंदू ते घालनार ने मगेचे साथी हलाल सर्टिफिकेट चा अवश्यक्ता का आया है परन्तु यहाए अधुनी काडा जर ही दाखोल तरहे मिंगल.com ही डेटिंग वेबसाइट आये वेबसाइट ला हलाल सर्टिफिकेट दिलेगे लेला है अता मला संगा वेबसाइट ला हलाल सर्टिफिकेट धार्मिक रन्तत कसा अशु शकेल चारीज वर्ष पुर्वे इंटरनेटर्स नहोता मन्जे यहां मुंबई सार के शहरा माधे जिते बॉंबे स्टॉक एक्सेंज जाएटी थे हलाल स्टॉक मार्केट चालू जलेला है अता हेजर गोष्ट बगित ली तर माला संगा कि यहां कुछला धार्मिक रन्तत गोश्टिया है स्टॉक मार्केट ची कॉंसेप्ट कधी आलेलिया है मग अर्थवेवस्था स्वताकड़े डायवर्ट करना चा प्रयतनाएक यहां माध्य मत उनकाइच आलो आहे आट जो भाग है मुनुन मिः विश्यावर के अभ्यास केला कि कोना चा खाना पीना है चाही संबन्दन आहे तुम्ही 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 धर्माज जे खाने अचे अधिकाराय धर्मिक दुरुष्टि कोना तुन आमाल तैशी काही देन घेन नाही तुम्ही तुरिजम चालो करा भारता चा व्यापरा वर्ते तुम्ही निर्बंदा अनाल हलाल चानावे स्टॉक मार्केट चालो करा वेबसाइच ला रेगुलेट करा आणि अपली एक स्व अप्ति मदे हिंदुन सधार्मिक अधिकार कुठे है जर रहा डेश सगलांचा आहे खानया पेन्याचा अधिकार सगलांचा अपलेल आठवत असल मोधी सरकार ने 2014 साली सत्य ताल्या नंतर एक गोहत्य प्रतिबंधक काईदा केला होता नंतर महारश्ट्र सरकार नेहीं केल मुस्लिम समाजाने सुप्रिम कोर्टा में दाउन संगीत लगके संविधाना ने आमाला फ्रीडम टू इड दिलेला है आर्टिकल साउदा पंदराचा अंतरगत पंचुष आंतरगत आने अमाला प्रतिक अमचा जया अपिक्षिता थी गोष्ट खानयाचा अधिकार आहे सर यहां एक मुद्दा आसा है कि तुमी जा सर्व मुद्दा ना परिशकरता है त्या एक तर हे अर्थकारण है कि वा माग यह धार्मिक राजकर ने कि वा हे धर्मा चे करें नेमका याला संजाईचा चाहा ने दुसरा मुद्दा सरेटिफिकेशन सा जेवा वीशे तो मला एक एक प्रसंग आठवा होतो, जावली विशव हिंदु परिशत अधिक्रुत फ़ल विक्रेता हूँ अशा एक प्रकार उक्तरवदेशाद जाला होता हूँ आणि त्या वर लगेच एफाएर यी जाली, गुनादाकल जाला सम्मादित वेक्ति वर गुनादाकल करने ताला, त्य इस्लामिक देशान मरे आये का और याम अगे तुमिं अर्थाखारण पाता है की धर्मा चराजकर बहुते दोनी एकत्र अपेडा या अपेडा संस्थे ने जेवा लाइसंस देना चालू केला त्यावडी 2013 मदे तिथे निया मानला गेला कि तुम्हीं एक्सपोर्ट लाइसंस लाप्लाई करत असल तर तुम्हीं पहला हलाल सर्टिफिकेट अनल पाईजे जमिया तोले माहिम चाहिए अपलाईज न भारत सर्कार का मनते कि मिया हलाल सर्टिफिकेट मैंडटरी आहे अचा सथी मनों नियाचा विशी आची का केली अनि जाने वारे 2023 ला मोधी सरकार ने पहला निरना यह विशे चा घितला अनि एक्सपोर्ट लाइसंस तुम्हीं जे अपलाई करता अपेडा मधे तिथुन त जाने वरे 2023 आनि त्या मधे मोधी सरकार ने है संगेत लाकि तुम्हीं जर मुस्लिम देशांचे व्यापार कराई चा असे तर तुम्हीं हलाल स्रेटिफिकेट ता देशांचे नियाम मनों ग्योग शकता पन एक्सपोर्ट लाइसंस चा सथी मैंड़ेटरी भारत सरकार चा तुम्हीं यहां पद्धती ने हैं बेकाइदेशिर पनेजर भारता मधे यहां गोष्टी घालत असाल तो है चुकी चाहें अनि जभा आमी यहां विश्यावर्ती काम करना चालू के लाइचा मधे तर आता मला है मुद्दाम दाखवाए चाहें कि हाचा मधे मैंक्डोनार् पीजाहट बर्गरिंग इसाली दिकलेर करता है अपने वेबसाइट वर्थी कि आमने हमसे लिए लिफशा तुम्हें हाला उल्च अलसाम घालता परतु तुम्हें घाला ग्रहक 95 तक्के मूसलिम असेल तर तुम्हें रेस्टरांट मदली एक सीट तुमी तरी आन्ना रिजर करा आरक्षित करा एं तिथे लिहा कि वावा ही सीट वर्ती जा बस्तिल तरना हलाल फूर्ट सर्व के ला जाई परन्तु बाकी जे नुवर टक के तिथे नरे हिंदु आहे शीक आहे शीक लोकां चा धर्म गरंता लेले के शीक हाँ हलाल माउस कुटले परस्तिते खाऊ शकत न अगरी काला खान्या चाजार तितका अधिकार असे तर तुम्ही आमचा वर्ती जबर्दस्ति कहशी करू शकता अनि महनुन याद रुष्टे ने जी आमी जागरूती के लिए त्यातून उत्तर प्रदेश्य मुख्यमंत्री माननी योगी सरकार जे आहे योगी जिन्च तर शकत नहीं मिसचावर्ति दूसरी कुटली ही साउस्ता दूस्ता लोगु जापू शकत नाही याला मिस ब्रांडिंग मंत्ला जाता है कि तुम्ही भारत सरकार चा लोगो विशी साउशय निर्मान करता है यहालाला चा लोगो आले आमोले वालाल जस्य माना है खाई चाई थ पहिला राज्य बनला कि जिते हलाल सर्टिफइड तर निमीट तेचा गेतले नाहीं तर हलाल सर्टिफइड जी सगड़ी प्रोड़क्साइच तनि संगितला कि भारत सरकार चाज अविशे प्रेस कॉंफरेंस गयों संगितली कि लाइसंस देना चा अधिकार फक्त भारता चा म भारता चा अर्थमंत्रेंस स्टेट्मेंट है और मनों यहां घृष्टिक होना तू नाम समनने कि जर भारता चा अर्थमंत्री महना दस्तिले का राज्य धेच्वार बंदी है तसल निश्यत पने बेकाइदेश्र घोष्टा है है योगी सरकार नी जावरी हलाल बैन के को निश्यत डूपला चाहिक हो यहां अशासो रूपा चेहिजी कारवाई योगी सरकार ने केली ती एक्जिस्टिंग काईदा द्वारे केली है इतर राज्य सरकार अनु त्याब अपतित कई केला तूमी कोणासो बताइंकेन त्याब अपतित औरस्पोंडन्स क्रश्पों मुख्य मंत्रान कड़ या संदरबात ला निवे दुन दिलाने मुख्य मंत्रान नी तया वरती शेरा मारली लाहे कि तातकाल प्रस्ताव साधर करा वा ता निवड नुकिंचा कालावदी धालया नंतर अमला सापिक्षी ताय कि महाराष्ट्रामा दे सुदाती करन योगी जिन कि आज हलाल सर्टिकीशन जरी मंतल है तुदा हलाल सर्टिफिकेशन स्टनेंड ऑपेरेटीच प्रटीजर मंजे शिया लोकांत्ulla है शुन मला विनार ayuda है प्रतिक सांस्य चांचा वुझटलह से ह्दय दूम्हें लिंतोंक्त ऑखली मरें लगार रकतिपीगण कि यह जो भागा है कि यह चातून पहिली गोष्ट मन्जे कि भारता मधे जो अपला मागास समाज आहे दलित समाज आहे हाटिक समाज हा संपूर्ण पर यह बेरोजगार भाय लग लेला है करन जर मैकडोनाल्ड वगरे सगड़े जर हंड्रेड परसेंट हलाल जर जाले तर तै तीन त्या ठीकानी दुखान शिल्लक रहे लेला है यह चा कारान व्यापार संपूर्ण पने जंचा कुड़ून काड़ून वेतला जातो है शंबल टक्क्या हलाल चा नावा खाले तैमने एकिकड़े अपला दलित समाज उध्वस्त हो तो यह माध्यमात तुन आनि महनुन यहाद रुष्टे ने आम सा सरकार कड़े ही विननतिय क्यों मागना है कि आश्चाजी गोष्ट है कि भारता चा संविधना ला अनुकुल नहीं है जी प्राइवेटली के लिए जाते जिसा स्टैंडर्ड ओपरेटिंग प्रोसिजर नहीं है बरते तेचा आडिशन करत चाल अनुकुल यहाद रुष्टे ने अर्थवेवस्था निर्मान के लिए जात असे तो तीला भारत सरकार ने काईदाने रोखला पाहिजे रमेज जी एक मुद्दास है कि यहाद आपन मनतो है कि एंटी कॉंपिटिटिव लौज आहे मीस ब्रैंडिंग चा काईदाव आपर विभी दा काईदान में तरतू दिया जैसा उपयोग करूने थांबोलो जाहुशे रोखला पन दूसरया बजुला खासगी अर्थवेवस्थे शी कि वहाद आपन मुक्त अर्थवेवस्था मनतो आणि जीते व्यापार यहांन त्यां चा क्शा प्रकार यहाद जी आदेश मुश्मीँ में और ना चन्युकू? सब्सक्राइब करते हैं कि अधर अलप संक्याइब के अधर देन मुस्लिम तर या कड़े पात अस्ताना तुम्हाला या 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 वन दिशत नहीं का व्यवसाय चा दुष्टी निशित आपन जे मंटलात ती गोश्ट बरोबरा है परन्तु यह तुन मुलात भारतात ले व् यह तुन भारतात ले जी वैपारां ची लूट चालू आए बर यह चा मधे अज जर हल्दी राम हलाल सर्टिफाइड आया ते हलाल सर्टी पाइसे खर्च गरता तर तुम्हीं दीमार्ट कि वा यह संस्था जी थे ते है कि वा शौपिंग मॉल है तुम्हीं दीमार्ट कि व यह तुम्हीं दीमार्ट केला जानारा खर्च हां शंबर डख्ये ग्रहा कान कड़ून वसूल केला जातो जा मधे बहुताओं भारतार ले हिंदु ग्रहा का है अमचा मने जर मला हलाल सर्टिफिकेट ज नुकवाए माजा संबंध नाही तर माजा कड़ून हलाल सर्टिफिक मिनिस्टर आप माइनोरिटी अफेर्स हुदा है तुम्ही एक चार मौला ननना मिनिस्टर आप होम अफेर्स मधे अपॉइंट करा तुम्ही ता ठीका निक अंचा कड़ून भारत सरकार जसा फससा है एक डिवीजन मनुआ हलाल सर्टिफिकेशन चा अनी हलाल चालावने साथी खर्चे के लिए तर ही चुकीची गोष्टा है और मनुन भारत सरकार कड़े आमी ही विनंति के लिए कि अमिका हलाल चे गुरोधाता हो तसे नहीं पन सर्टिफिकेशन देने चा अधिकार तुम्ही खाजगी उदे जैन मंतिल के अमी एक सर्टिफिकेशन चालू करूं तर में देशा ची व्यवस्ता कशी रहनार मैं सम्मिधान चा गाओ जोगा है उनमा हिंद सार क्या संगतनां सा विचार करते हो क्या कुटला ही कट्टर बद नी संगतनां सा आता तुम्ही आतले जा आर्तिक जनित संज तर तो कट्टर ता बाद जो पासन ही तह तर हलाल सरेटिवेट ची डिमांड जाली ने तर मक संबंधित संगतनां ना पैसा मेल आर्ति तुम्ही संगेत लगे अग्दी तस चक्रा है मैंजे व्यापराव चे चक्रा है चाहे यहा माध्यमातुन आनि महनुन है मीचे संगेत लगी मुडात हलाल ही कॉंसेट जी आनली एकनोमी ची जी कॉंसेट भारता मदे 210 सली इस्लामिक बैंक चालो जाली होती ततकाल इन अर्बिया चे गवर्नर होते रगुराम राजान है चे वरुंद सुब्रमन्यम स्वामिन नी आचिका दाखल के लिए कि सेकुलर देशा मदे धार्मिक अधारा वरती बैंकिं कसे चाल अर्थ वेवस्थेवरत नियांत्रन मिलावना चा प्रयतने केला जात्तो ते भारता सारख्या देशाने खुब सजगर हाईला पाहिजे और अमसमन्ना है चाहे कि या दुरुष्टी ने जाच संस्ता हे सर्टिफिकेशन करता है तन्चा अकॉंट्स ता पसा तन्चे हिशे जनते गड़ून पैसे घता है तो तन्चा आर्टी आता नियम लावत अन्ना कि तन्ना आले ले पैसे चा करतात काय निम्क काय वापर केला जात्तो है यहा जर गोश्टी जाल्या तरस तेक उठे थांबू शकेला मागे एक दासा तेक विशे जाला होता जोमेटो चा बापत समगत लेला श्रावन अन्ना कि तो ने बुदा पता है तर मना तवान है थे जाल्ह ठेन स्पीलेश जेवी पैथना चाहिए अग्林 हbor भरणी सिपोड है जेवा स्नटी हरे भरोंच और मामय टीश हरे है उप्रावधित नें चाहा जोम्सलिम वेक्षित यहिग अन्ध्ड वेबसाइट अनि आप वर्ती हलाल रेश्टरांट चेक नवीन सेक्षन चालू केला तुम्हीं एकी कड़े एक वेगली वागनुक देता है दूसरी कड़े वेगली वागनुक देता है ही मुला चुकीची गोष्टा है तुमी अची सरकार कड़े वागनुक देली तर समान ते चा अधिकारा ता बंगा दाला मुणून नियाला तरी जाओ शकता है पंड़ी प्रावेट कंपने आईजर वागत असनिता त्या वर्मा उक्तर गाई शोला है त्या मधे लोकान ची जागुरूति अस्ता अतला महत्वा जा भागाया निहाला सोशल मेडिया वर्ति कि वा अपले हरका चैनल सने रेखिल तया माध्य मात तुन जागुरूति केली कि मुलात यहा देशा मधे कोन्या चा अधिकार रोखला जाओ ने पन त्या वड़ी त्य अधिक वेगवगड़ा जा समस्या आज निर्मान जालेले आहे तर यहा वेगवगड़ा समस्या नवर्ति सुदा उपायोजना यहा तून भनो नामी लोकां ची जागुरूति करतो कि वा यहा दृष्टिकोना तुन तुमी जे वली उत्पादन घ्याल तर ते उत्पादन तुमी जागुरूत रहा तर तुमी ताना विचारा कि है हलाल उत्पादन यहा थिकानि का विकाला ठेवलेलेले कि वा तेजर असेल ते वेगड़ा विभग तुमी चालू करा तया मुले यहा दृष्टिकोना तुन्जर हे जाल तर भारताची अर्थव्यवस्था जी आहे तो सरवाद मोटा प्रणूरूत त्यामुलेच मनून ही यहा मदे प्रची पूटली माघनी केलेले नहीं है यह जरी शर्टिफिकेशन डो नजार तेरा पसुन असल तर रिसुदा का आम चेक रटिफिकेशन लागु कर असे माघनी केलेलेले में अत्ता चाहली उदारन संग के लागेला मग एकए कड़े जर तैनी फक्त यवडा लिहला कि आम चाक ड़े मुस्लिम स्टाफ नाही तर शोशल मेडिया वर ती तैनल ती लगे ज गुना दाखल दाला तना आठक जाली तर माजा प्रशन एक हलाल मदे सप्ष्ट काइदे था तैंचा लिलेला है कि मुस्लिम शोड़ों दूसरा कोण ही हलाल कुरू शकत नाहीं माहा सगल मौला ना कवाटक हो ने तयाम ने एकक गड़े जर एकका काया तैसे जर तुम्हीन एनफ्वोर्स्मेंट एका पद्धते ने करता है तयास्ट दूसरेया पधादे जर बगेतल तर ता पद्धते निया त्याचा सा मुद्धा आणि त्या मुद्ध्या वरून शुरू असलेला जो विरोध हिंदु तो आदी संगत नान पुड़ून तर त्या बाबत तैंची जी भूमिक आये ती भूमिक आपलेला रमेश शिंदेन नी आज वेवस्थित समझाउन संगितले त्या बद्दल तुम्चे अणि सब्सक्राइब सुद्धा करा धन्यवाद